Hi guys welcome back to my channel Glamwithishita and this is me और इशिता कैसे हो आप सब? एंड गाइस ये 2021 का मतलब न्यू ईयर के बाद में ये मेरा पहला मेकअप वीडियो है। So hope you all are fine and बहुत बहुत इंजॉय कर रहे हो आप सभी इस न्यू ईयर के सीज़न में। एंड गाइस 2020 का जो बुरा टाइम था मतलब जो पैंडमिक का वो बुरा सिचुएशन था, सबके लिए ही वो बहुत ही टफ टाइम था। सो होप हम लोग मतलब सभी के लिए ये 2021 बहुत अच्छा जाए। So happy new year guys for me so guys कुछ ही दिनों पहले मैंने अपने चैनल पे एक वीडियो मतलब व्लॉग शेयर किया था, जहाँ पे मैंने यही आउटफिट डाला था एंड इसी के साथ मेकअप लुक क्रिएट किया था। एंड वहाँ पे मैं घूमने गई थी मेरी मम्मा, मेरे नेफ्यू एंड अपनी फ्रेंड के साथ। सो, आप लोगों ने अगर वो वाली व्लॉग नहीं देखी होगी तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेकआउट कर लेना मैं लिंक दे दूँगी वहाँ पे। वहाँ मैंने यही वाले आउटफिट के साथ जो मेकअप लुक क्रिएट किया था मतलब बहुत ही सिंपल सा था बहुत ही चटपट सा मेकअप था मतलब फाइव टू टेन मिनट्स मैंने वो मेकअप लुक क्रिएट कर लिया क्योंकि मुझे जल्दी थी जाने की क्योंकि मुझे निकलना था अपने फ्रेंड्स के साथ एंड मुझे उस दिन बहुत ज़्यादा देर हो चुकी थी। आप लोग प्लीज़ व्लॉग में चेकआउट करना मैंने वहाँ पे सब बोला है एंड वो वाला ब्लॉग बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी हुआ है। टू पार्ट में वो व्लॉग मैंने शेयर किया था। तो प्लीज़ आप लोग चेकआउट कर लेना। मैंने दो मतलब दो जो व्लॉग्स है दो वीडियो है उन दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। सो, वही वाला मेकअप लुक आज मैं आप लोगों को क्रिएट करके दिखाऊँगी कि किस तरह से बहुत ही फटाफट से एंड सबसे जो बड़ी बात है बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से मैंने वो क्रिएट किया। बहुत सिंपल सा था। मतलब जो भी teenagers हो जो भी आ, मेरे एज के हो या फिर कोई भी एज के हो तो वो वाले बेसिक स्टेप्स आप लोग क्रिएट कर सकते हो मेकअप के लिए वो अप्लाई कर सकते हो। बहुत ही सिंपल है। ऐसा कुछ ताम झाम वगैरह नहीं है। बहुत इजीली आप लोग क्रिएट कर पाओगे। मैंने इस टोकरी में ले लिया है मेरा जो सारा सामान है ना आप लोग देख सकते हो कितना कम प्रोडक्ट के साथ मैं ये लुक करने वाली हूँ। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके बाद तो मैं वॉइस मतलब वॉइस ओवर कर दूँगी। इसके बाद मैं नहीं बात करूँगी क्योंकि काम करते करते ना बातें करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाती है। सो गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो, कोई भी मेकअप करने से पहले जो इम्पोर्टेंट स्टेप होता है वो है स्किन केयर इसलिए मैं सबसे पहले अपना स्किन केयर कर लूँगी। इसलिए एज़ यूजुअल जो मैं प्रोडक्ट्स यूज़ करती हूँ वो है गुड वाइब्स का टी ट्री टोनर एंड उसके बाद गुड वाइब्स का रोज़ हिप सीरम। बहुत ही वन ड्रॉप वन ड्रॉप लेते हुए अपने फेस में मैं इसे अप्लाई कर लूँगी एंड बहुत जेंटल सा एक मसाज करके इसे अप्लाई कर लूँगी। एंड उसके बाद मैं मॉइस्चराइज़र के लिए अप्लाई करूँगी गुड वाइब्स का सैफरन डे क्रीम क्योंकि मैं इस टाइम पे डे पे ही ये मेकअप लुक क्रिएट कर रही हूँ एंड उस दिन भी मैं डे के टाइम पे ही निकली थी घर से बाहर, इसलिए मैं डे क्रीम ही यूज़ कर रही हूँ एंड ये मेरा सबसे मतलब फेवरेट वाला मॉइस्चराइज़र है विंटर के लिए, आप लोग डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। सैफरन क्रीम है इसका आ, आ, मतलब जो टेक्सचर है बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं है आ, मतलब स्टिकी नहीं है बहुत अच्छे से अपने स्किन को नरिशमेंट दे देता है।
बहुत ख़त्म भी हो चुका है मेरा। Then I am applying ये लोटस हर्बल का सनस्क्रीन है एस पी एफ़ फोर्टी है। वैसे तो ये मैटिफाइड लुक होता है आ, पर अगर मेरे जैसे ऑयली स्किन के हो तो डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। ऑल स्किन टाइप है वैसे तो। एंड मैंने इसके पहले भी मॉइस्चराइज़र लगा लिया था, बहुत अच्छी तरह से अप्लाई कर लिया था, इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो रही थी। अच्छी तरह से सनस्क्रीन ज़रूर अप्लाई करो अगर कहीं भी धूप में निकल रहे हो तो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद मैंने अपने आईब्रो को सेट कर लिया है। पहले तो अपने आईब्रो को मैं अच्छी तरह से कोम कर लूँगी एंड उसके बाद एक फ्लैट ब्रश के हेल्प से आईब्रो को फिल कर लूँगी। आप चाहो तो ब्राउन शेड भी ले सकते हो या फिर ब्लैक शेड की हेल्प से अपने आईब्रो को अच्छी तरह से फिल कर लो, क्योंकि इसके बिना तो अगर कोई भी makeup look, no makeup makeup look भी अगर करो तो आईब्रो को फिल किए बगैर तो वो बिल्कुल अधूरा है। उसके बाद मैंने कंसीलर से बहुत अच्छी तरह से उसे क्लीन कर लिया है ताकि बहुत ही अच्छा सा नीट एंड क्लीन लुक हो। एंड कंसीलर से ही मैं आज ये वाला मेकअप करूँगी। मैंने कोई भी फाउंडेशन या फिर बीबी क्रीम, सीसी क्रीम कुछ भी यूज़ नहीं किया था उस दिन, इसीलिए मैं आज आप लोगों को इसी तरह से ये मेकअप लुक दिखा रही हूँ, क्योंकि मैंने बोला ना कि उस दिन जैसे मैंने किया था ये वो वाला लुक क्रिएट, ठीक वैसे ही मैं आज ये वाला ही आप लोगों को दिखाऊंगी। सो, इसी कंसीलर को मैंने मेबलिन का कंसीलर लिया है। इसी कंसीलर को मैं अपने फिंगर टिप की हेल्प से ही बहुत अच्छी तरह से डैब डैब करके ब्लेंड कर लूँगी। मैंने उस दिन भी कोई भी ब्लेंडर ब्लेंडर या फिर ब्रश नहीं यूज़ किया था, क्योंकि मैं मैंने जल्दी जल्दी में वो किया था, इसलिए मैंने अपने हैंड से ही इसे अप्लाई किया था। डैब डैब करके इसे अप्लाई कर लेना। आप लोग देख रहे हो कितना अच्छे से ये बैठ गया, कोई भी केकीनेस नहीं है। अगर रफ रफ करोगे या फिर मतलब घिसोगे ना तो वो हट जाएगा, वो केकी हो जाएगा, क्रैक हो जाएगा। पर डैब डैब करके ब्लेंड कर दोगे तो फिंगर टिप में हमारे एक वर्म होता है, उससे ये इजीली ब्लेंड हो जाता है। मतलब कंसीलर की बात कर रही हूँ मैं। उसके बाद मैंने मेबलिन का ही पाउडर लिया है, लूज पाउडर, उसके हेल्प से कॉम्पैक्ट बोल सकते हो आप लोग। उसके हेल्प से मैं अपने ऑयल एरिया को, मतलब जहाँ जहाँ भी मैंने कंसीलर अप्लाई किया उस एरिया पे इसे सेट कर लूँगी। उसके बाद मैंने ब्लशर अप्लाई अप्लाई किया है, कोई भी कॉन्टोरिंग वॉन्टोरिंग नहीं किया है उस दिन मैंने, तो ब्लशर अप्लाई कर लूँगी। मैंने यहाँ पे स्टे quirky का ब्लशर लिया है। एंड ये देखो मैंने अपना आई मेकअप किस तरह से किया था, आप लोग ने उस वीडियो में भी देखा था शायद। ये मैंने ले लिया है S.f.r कलर का ये आई शेडो पैलेट, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएगा। इसमें से ये वायलेट वाला, मतलब जो लाइलैक शेड है ना, जो ग्लिटरी सा शेड है सिमरी वाला, वो वाला लाइलैक शेड लेके मैं एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से ठीक लाइनर की तरह से एक लाइन ड्रॉ कर लूँगी। बिल्कुल थिन है, मतलब बहुत ज़्यादा मोटा नहीं, लाइनर की तरह ही मैं ठीक इसी तरह से इसे अप्लाई कर लूँगी। आप लोग देख सकते हो। उसके बाद एज़ यूजुअल मैंने अपने आई लैश को कर्ल कर लिया है एंड पर्पल का मस्कारा ले लिया है।
उससे मैं अपने लैशेस को अच्छी तरह से फिल कर लूँगी। कोई भी फॉल्स आई लैशेस मैंने अप्लाई नहीं किया था उस दिन। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पे Swiss beauty का Highlighter palette लिया है। उसमें से जो रोज़ गोल्ड शेड का जो साइड है, उस शेड को मैंने पिक कर लिया है। एंड हाईलाइटिंग कर लूँगी मैं अपने फेस पे जहाँ जहाँ भी हाईलाइटिंग की ज़रूरत है। Like bridge of the nose cheek पे माउथ के नीचे एंड लिप्स के ऊपर एंड अपने ब्राई ब्राउ बोन को एंड अपने इनर कॉर्नर को भी उसी शेड से मैं अपने छोटे वाले फिंगर से बहुत हल्के से पुट कर लूँगी ताकि मेरा आइज़ ना खिला खिला मतलब खुला सा दिखे, वो नज़र आए। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पे लिपस्टिक अप्लाई कर लिया है। मैंने एक बहुत प्यारा सा ये वाला आ, पी डार्क पिंक शेड ले लिया है। ये वाला शायद मेबलिन का था, इसका शेड नंबर भी मुझे भी याद नहीं है आ रहा है। आप लोगों को चेक करके बता दूँगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएगा। So yeah guys, this is the final look.
So guys यही थी मेरी आज की ये makeup लुक आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक बटन पे हिट करना मत भूलना। साथ ही साथ अगर पहली बार आए हो मेरे चैनल पे तो प्लीज़ नीचे के रेड ऑप्शन में जाके एक सब्सक्राइब कर देना एंड उसके साइड में एक छोटा सा बेल ऑप्शन है, उसे ज़रूर हिट कर देना ताकि मैं जब जब भी वीडियो डाल सकूँ आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। सो या गाइज़ मेरी makeup लुक आज के लिए यही तक थी। एंड ये वाला आउटफिट के साथ मैंने जो व्लॉग शेयर किया था आप लोगों के लिए बहुत फ़नी वाला, बहुत मज़ेदार वाला व्लॉग था। एंड बहुत मस्ती भी की हम दो हम लोगों ने मिलके। वो थर्टी फ़र्स्ट का व्लॉग था मतलब हम लोगों ने बहुत अच्छा सेलिब्रेट भी किया। सो, आप लोग प्लीज़ वो वीडियो भी चेकआउट कर लेना अगर नहीं देखा होगा तो मैं नीचे के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक प्रोवाइड कर दूँगी। Bye bye.